नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नियोजन नीति से हर वर्ग की रक्षा का प्रयास किया cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शीतकालीन सत्र के अंतिम दिन सदन में उनकी सरकार की नियोजन नीति के पीछे की मंशा को स्पष्ट किया। उन्होंने कहा है कि यहाँ के एससी, एसटी, ओबीसी आरक्षण से आच्छादित लोग हैं। वह यहाँ के 40 प्रतिशत समान वर्ग के माध्यम से बाहरी के प्रवेश को रोकना चाहते थे। उनकी मंशा पर कोई शक नहीं कर सकता। सीएम ने कहा है कि आज केवल एससी, एसटी, ओबीसी में केवल एक वर्ग के हितों की रक्षा की बात होती तो सवाल उठ सकते थे, लेकिन राज्य के हर वर्ग के हितों की रक्षा करना उनका प्रयास था। इस प्रयास को भी नाकाम कर दिया गया है। हर राज्य की अपनी जनता के हितों से नीतियाँ बनाती है। उन्होंने कहा है कि भाजपा नेता रमेश हांसदा और बीस बारी लोग नियोजन नीति के खिलाफ याचिकाकर्ता थे। वे वाचालों की जमात हैं, सौ झूठ बोल के सच बोलने जैसा करते हैं। cm Hemant ने कहा है कि सरकारी नौकरी में पद खाली है, चपरासी की नौकरी में ग्रेजुएट फॉर्म भरते हैं, पर सरकार की सोच पारदर्शी है। हम नौजवानों के लिए वैकल्पिक रास्ता निकालेंगे। Jharkhand के विभिन्न जिलों में शुक्रवार को गर्मी का एहसास हुआ। दिन के दौरान कड़ी धूप होने और हवा की गति स्थिर रहने से तापमान में वृद्धि हुई। ठंडे शहर के रूप में विख्यात Ranchi का न्यूनतम तापमान प्रदेश में सबसे अधिक रहा। यहाँ न्यूनतम तापमान 11 डिग्री तक दर्ज किया गया, जो कि सामान्य से दो डिग्री अधिक है, जबकि गर्म शहर जमशेदपुर का न्यूनतम 10.2 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। Ranchi, जमशेदपुर, डाल्टनगंज में दिन के दौरान अधिकतम तापमान सामान्य से चार डिग्री अधिक दर्ज किया गया है। बता दें, मौसम विभाग के अनुसार मौसम में बदलाव हो रहा है। हवा के रुख में तब्दील आ रही है। पूरब और दक्षिण से हवा आने के कारण अगले 24 घंटों के दौरान राज्य के ऊपर हल्के बादल छाने का पूर्वानुमान है। कोरोना रोकथाम को लेकर Jharkhand सरकार 26 को करेगी हाई प्रोफाइल मीटिंग। कोविड 19 की रोकथाम की तैयारियों पर चर्चा करने के लिए शुक्रवार को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के स्वास्थ्य मंत्रियों के साथ ऑनलाइन चर्चा की। इस दौरान Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता भी ऑनलाइन शिरकत हुए। इस मौके पर उन्होंने कहा है कि विश्व के कई देशों में कोरोना के बढ़ते मामले देखे जा रहे हैं। इसको देखते हुए अभी से ही तैयारी बहुत जरूरी है। उन्होंने इस महामारी से निपटने में केंद्र सरकार की मदद करने का भी आश्वासन दिया। बता दें, उन्होंने कहा है कि राज्य में वैक्सीन की कमी है, इसको ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार जल्द वैक्सीन उपलब्ध कराए। साथ ही उन्होंने आपदा मोचन निधि से मिलने वाले 110 करोड़ रुपए राशि की स्वीकृति जल्द केंद्र सरकार से देने की मांग की। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नेतृत्व में 26 दिसंबर 2022 को हाई प्रोफाइल मीटिंग रखी गई है। इस बैठक में हर पहलुओं पर चर्चा होगी। वहीं 27 दिसंबर को मॉक ड्रिल के माध्यम से समीक्षा भी की जाएगी।
कश्मीर में बंधक बनी गढ़वा की नौ बेटियाँ घर वापसी की गुहार। गढ़वा ज़िले की नौ बेटियाँ इन दिनों कश्मीर में बंधक बनी हुई हैं। सिलाई सीखने वाली लड़कियों को अधिक पैसा दिलाने की लालच में दिल्ली ले जाया गया था, फिर वहाँ से उन लोगों को कश्मीर भेज दिया गया। एक लड़की की मां ने एसपी से बंधक बने बेटी को छुड़ाने की गुहार लगाई है। बता दें, भवनाथपुर थाना क्षेत्र स्थित कोन मंडरा की रहने वाले परिवार आज भी अपनी बेटी के इंतजार में हैं। इन परिवार के लोगों का कहना है कि उनकी बेटी पिछले एक साल से सिलाई सीखने गढ़वा आ रही थी। इसी बीच उसकी बेटी को सिलाई सिखाने वाले लोग यह कहकर दिल्ली ले गए कि दिल्ली में तुमको ज़्यादा पैसा मिलेगा। पैसा अधिक मिलने की बात कहकर सरिता और उनके साथ नौ अन्य लड़कियाँ तैयार होकर दिल्ली चली गई। सदन में उठा बांग्लादेशी घुसपैठ और एनआरसी का मुद्दा। Jharkhand विधानसभा शीतकालीन सत्र का शुक्रवार को पांचवें दिन मांगों को लेकर विधानसभा के मुख्य द्वार पर भाजपा के विधायकों ने जमकर विरोध प्रदर्शन किया। झामुमो के विधायक और पूर्व में राज्य के स्वास्थ्य मंत्री रह चुके बैजनाथ राम ने बालूमाथ में सीएचसी के निर्माण की मांग को लेकर धरना दिया। इसी के साथ शुक्रवार को विधानसभा में सदन की कार्रवाई के दौरान उन तीनों विधेयकों को दोबारा प्रस्तुत कर पारित किया गया, जिसमें राज्यपाल रमेश बैस ने त्रुटि बताते हुए राज्य सरकार को वापस लौटा दिया था। बता दें, इसके बाद राज्यसभा में बांग्लादेशी घुसपैठी को लेकर चर्चा हुई। सदन में कहा गया कि राज्य में विशेषकर संथाल परगना, साहिबगंज, पाकुड़, गोड्डा, dumka तथा जामताड़ा ज़िले में बांग्लादेशियों की घुसपैठी एक बड़ी समस्या है। इससे यहाँ की डेमोग्राफी में परिवर्तन हुए हैं और जनसांख्यिकी असंतुलन की स्थिति उत्पन्न हुई है। सरकारी शिक्षकों की छुट्टी को लेकर जारी आदेश वापस। शिक्षा विभाग ने 7 दिसंबर को जारी अपने उस आदेश को वापस ले लिया है, जिसमें कहा गया था कि सरकारी स्कूल के शिक्षक छुट्टी पर जाने से पहले व्हाट्सएप पर संबंधित जिला शिक्षा अधिकारी या जिला शिक्षा अधीक्षक को सूचित करेंगे, ताकि विद्यालय के अतिरिक्त मॉनिटरिंग किया जा सके। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने शुक्रवार को इसे लेकर संशोधित आदेश जारी किया। इसके तहत अब शिक्षक अवकाश की स्वीकृति अपने स्कूल के प्रधानाध्यापक या प्रभारी प्रधानाध्यापक से ही लेंगे। साथ ही वैसे स्कूल जहां एक ही शिक्षक कार्यरत हैं, वहां के शिक्षक अवकाश की स्वीकृति संबंधित ब्लॉक के ब्लॉक शिक्षा प्रसार अधिकारी से लेंगे। इसके अलावा प्रधानाध्यापक या प्रभारी प्रधानाध्यापक भी अवकाश की स्वीकृति प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी से लेंगे। Jharkhand में 26 जनवरी से कांग्रेस का हाथ से हाथ जोड़ो अभियान। कांग्रेस कमेटी द्वारा हाथ से हाथ जोड़ो अभियान की सफलता के लिए शुक्रवार को कांग्रेस के महासचिव, राज्य प्रभारी, सभी प्रदेश अध्यक्ष, कांग्रेस विधायक दल के नेता की बैठक राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की अध्यक्षता में हुई। बैठक में Jharkhand प्रदेश कांग्रेस के प्रभारी अविनाश पांडे, प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर उपस्थित हुए। बैठक के संबंध में प्रदेश कांग्रेस महासचिव सह प्रवक्ता राकेश सिन्हा ने बताया है कि बैठक में निर्णय लिया गया है कि भारत जोड़ो यात्रा के सफल अभियान के विस्तार के रूप में एक व्यापक जनसंपर्क अभियान की शुरुआत Jharkhand में 26 जनवरी 2023 से आरंभ होकर दो महीने तक चलेगा। इसके तहत प्रखंड कांग्रेस कमेटी द्वारा पद यात्रा कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा, जो ग्राम पंचायतों, गाँव, मतदान केंद्रों को कवर करेगा। कृषि शुल्क विधेयक किसान के हित में नहीं। कृषि शुल्क विधेयक के विधानसभा में पारित होने पर Jharkhand चैम्बर ने कड़ी आपत्ति जताई है। चैम्बर ने कहा है कि यह कहीं से किसान, उपभोक्ता और प्रसंस्करण उद्योग के हित में नहीं है। चैम्बर महासचिव डॉक्टर अभिषेक रामाधीन ने कहा है कि हाल ही में विधानसभा में इस विधेयक पर विचार विमर्श कर सर्वसम्मति से वापस लिया गया था, लेकिन दोबारा इस विधेयक को पारित करा लेना समय से परे है। चैम्बर इसका विरोध करता है। उन्होंने कहा है कि इस विधेयक से किसान को उनकी उपज का वास्तविक मूल्य नहीं मिलेगा, उपभोक्ता को खाद्य वस्तुएँ महंगी मिलेंगी, गैर वांछित तत्वों का मनोबल बढ़ेगा। सरकार से आग्रह है कि विधेयक पर पुनर्विचार कर इसे वापस लिया जाए। अधिकार मांगते हैं तो केंद्रीय एजेंसियों को लगा देते हैं सीएम। Jharkhand विधानसभा शीतकालीन सत्र के अंतिम दिन सदन के नेता के रूप में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अपने संबोधन में विपक्ष पर तीखे हमले किए हैं। करीब 40 मिनट तक के अपने संबोधन की शुरुआत उन्होंने कोरोना के संभावित खतरे को लेकर की। उन्होंने कहा है कि इस वायरस की वजह से आने वाली चुनौतियों पर केंद्र की नज़र है। इस मामले में केंद्र के दिशा निर्देश का पालन होगा। इसके बाद उन्होंने विपक्ष पर जमकर निशाना साधा और कहा है कि हमारे विपक्ष के पास न तो नेता है, न ही मुद्दा और न ही दिशा, उससे कैसे सहयोग की उम्मीद करे। मुख्यमंत्री ने कहा है कि बाबूलाल जी को मुखौटा बना दिया गया है, उनकी जुबान से राज्य को प्रवचन सुनाए जा रहे हैं, एक आदिवासी को खड़ा कर राजनीतिक कर रहे हैं। पारसनाथ को पर्यटन स्थल घोषित किए जाने पर पुनर्विचार की मांग। Jharkhand सरकार ने जैन धर्मावलंबियों के पवित्र स्थल को पर्यटन स्थल घोषित किया है। इसका विरोध जैन समाज की ओर से किया जा रहा है। इस विवाद के बीच राज्यपाल रमेश बैस ने केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव को चिट्ठी लिखी है। उन्होंने इस पर समीक्षा करने और पुनर्विचार करने की बात कही है। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति पर विपक्ष का हंगामा। विधानसभा के शीतकालीन सत्र के आखिरी दिन सदन की कार्रवाई शुरू होते ही विपक्ष ने उन्नीस सौ बत्तीस की खतियान आधारित स्थानीय नीति को लेकर हंगामा शुरू कर दिया। भाजपा के विधायक इस पर सदन में चर्चा करना चाह रहे थे। दरअसल बुधवार को भाजपा विधायक अमित मंडल ने सदन में कहा था कि विधि विभाग ने स्थानीय नीति पर आपत्ति जताई थी, इसके बावजूद उसे विधानसभा से पास करा दिया गया, जिस पर स्पीकर ने सरकार से विधि विभाग की आपत्ति को देखने का निर्देश दिया और कहा था कि चलते सत्र में इस पर सरकार जवाब देगी। शुक्रवार को विपक्ष की मांग पर सरकार की ओर से संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने इस पर जवाब दिया। उन्होंने कहा है कि उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित स्थानीय नीति सदन से पारित कर नौवीं अनुसूची में डालने का प्रस्ताव पास कराकर राज्यपाल को भेज दिया गया है। विधि विभाग की जो भी शंका थी उसे दूर करके ही भेजा गया है। अब यह काम केंद्र को करना है।
Jharkhand के सभी विश्वविद्यालयों में मास्क अनिवार्य। Jharkhand उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग ने राज्य के सभी विश्वविद्यालय के लिए कोविड से बचने के लिए गाइडलाइन जारी किया है। इसके तहत मास्क लगाना सभी के लिए अनिवार्य कर दिया गया। साथ ही सैनिटाइजर का उपयोग करते रहना है। इसके लिए विभाग की ओर से Jharkhand के सभी विश्वविद्यालयों के कुल सचिव को पत्र लिखा गया है। पत्र सरकार के संयुक्त सचिव जॉर्ज कुमार ने जारी किया। बता दें, मास्क लगाना व सैनिटाइजिंग करना अनिवार्य है। वही सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है। कार्यस्थल पर पाँच से अधिक लोग इकट्ठा नहीं हो सकते हैं। जोनल स्तरीय मुख्यमंत्री आमंत्रण फुटबॉल कप के दोनों वर्ग में Ranchi चैंपियन। जोनल स्तरीय मुख्यमंत्री आमंत्रण फुटबॉल कप प्रतियोगिता में शुक्रवार को Ranchi को पुरुष और महिला वर्ग में चैंपियन बनने का गौरव हासिल हुआ। पुरुष वर्ग में Ranchi की टीम ने लातेहार को एक ज़ीरो से हराया। वहीं महिला वर्ग में Ranchi जिला के ओरमांझी पंचायत की टीम विजेता बनी। उसने Ranchi ज़िले के ही अनगढ़ा पंचायत की टीम पेनाल्टी शूट आउट में तीन दो से पराजित कर चैंपियन बन गई है। कुर्मी को एसटी में शामिल करने को भेजा जाएगा प्रतिवेदन। आलमगीर आलम। शीतकालीन सत्र के आखिरी दिन सैंतीस गैर सरकारी संकल्पों पर चर्चा हुई। विधायक सुदेश कुमार महतो की गैर मौजूदगी में उनके प्रश्न को उठाते हुए लंबोदर महतो ने कहा है कि बिहार सरकार की तर्ज पर Jharkhand में भी जाति जनगणना कराई जाए, इसका पूरा खर्च राज्य वहन करे। साथ ही संविधान की धारा 342 के तहत कुर्मी को एसटी में सूची में शामिल किया जाए। जवाब में मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि राज्य में जातीय जनगणना कराने का फ़िलहाल कोई प्रस्ताव नहीं है। हालाँकि उन्होंने यह भी कहा है कि इस संबंध में केंद्र सरकार को पत्र लिखकर प्रतिवेदन की मांग की जाएगी। मंत्री ने कहा है कि राज्य सरकार ने दो बार इस संबंध में रामदयाल मुंडा शोध संस्थान को पत्र लिखा, लेकिन वहाँ से अब तक कोई प्रतिवेदन नहीं मिला। इस विषय में केंद्र की राय ली जाएगी। स्वास्थ्य मंत्री ने केंद्र से की वैक्सीन और 110 करोड़ रुपए की मांग। नए कोरोना वेरिएंट की गंभीरता को देखते हुए महामारी से निपटने के लिए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मांडविया ने सभी राज्यों के स्वास्थ्य मंत्रियों से चर्चा की। इसी के तहत Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने भी केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री से बात की। बन्ना गुप्ता ने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री से राज्य के लिए पर्याप्त कोविड वैक्सीन उपलब्ध कराने का अनुरोध किया ताकि राज्य में टीकाकरण में तेज़ी लाई जा सके। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना ने कोविड रिस्पांस स्कीम के तहत बकाया 110 करोड़ रुपए की भी मांग की है। धन्यवाद।